आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया है हमें कि विद्युत लेपन क्या है, इसके उपयोग लिखिए। तो आइए हम लोग इस प्रश्न का उत्तर देते हैं और देखते हैं कि विद्युत लेपन क्या होता है, ठीक है। हमें यहाँ पे पूछा गया है विद्युत लेपन क्या होता है। तो विद्युत लेपन एक आसान सी प्रक्रिया होती है जिसको अगर हम लोग समझे तो, जिसे हम लोग यहाँ पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग के नाम से जानते हैं, जिसमें विद्युत धारा जो हमारे पास होती है, ठीक है, विद्युत धारा के माध्यम से एक वस्तु पर दूसरी वस्तु यानी कि एक धातु की सतह पर दूसरी धातु की सतह की परत चढ़ा दी जाती है, जिसे हम लोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग या फिर विद्युत लेपन कहते हैं। और यह जो विद्युत धारा होती है हमारे पास दिष्ट धारा यानी कि डीसी करंट होती है, एसी करंट के माध्यम से यह संभव नहीं है। ऐसा क्यों, हम लोग देखते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारे पास यहाँ पे व्यवस्था होगी विद्युत लेपन के लिए। तो इसमें क्या होते हैं कि दो हमारे पास इलेक्ट्रोड होंगे, एक कैथोड होगा, एक हमारे पास एनोड होगा, जिसमें हम लोग बैटरी यानी कि हमारे पास जो दिष्ट धारा स्रोत होता है उससे लगा देते हैं ऋण और धन के माध्यम से। ऋण हमारा कैथोड हो जाता है और धन हमारा जो एनोड है। तो हम लोग यहाँ पे जो ऋण सिरा होता है उस पर उस धातु को रखते हैं जिस पर हम लोग यहाँ पे विद्युत लेपन करेंगे, यानी कि धारा का जो हमारे पास यहाँ पे बहाव होगा वह क्या हो जाएगा, ऋण टर्मिनल पे आएगा, ये वाले पे इस तरह से इसमें एक द्रव भरा रहता है, ठीक है। यह द्रव हमारा इलेक्ट्रोलाइट होता है जिस पर हम लोग एक यहाँ पे जैसे कि मान लेते हैं कि ये मेटल है, ठीक है। तो इस मेटल में हम लोग क्या कर रहे हैं, लोहे को ले लेते हैं। लोहे पर हम लोग अक्सर जो है यहाँ पे कॉपर या फिर कॉपर या फिर क्रोमियम या फिर निकल की परत चढ़ा देते हैं ताकि उसमें जंग ना लगे या फिर संक्षारण की जो प्रक्रिया है वह ना हो। तो इस मेटल की जगह पे हम लोग क्या कर रहे हैं, लोहे की परत, लोहे की जिस वस्तु पे, लोहे की जिस वस्तु पे हमें परत चढ़ानी है उसको सेल के ऋण ध्रुव से जोड़ देंगे और इस तरह से हमारे पास सॉल्यूशन हो जाएगा कॉपर सल्फेट का। फिर यहाँ पे क्या हो जाता है कि जो हम लोग धन सिरा लिए हैं उस पर कॉपर से चढ़ाएंगे तो कॉपर धातु लगाएंगे, क्रोमियम की चढ़ाएंगे तो क्रोमियम धातु और निकिल की चढ़ाएंगे तो निकिल धातु यहाँ पे रख देंगे। तो अभी कॉपर से देखते हैं तो कॉपर को इस तरह से धन सिरे पे रखा जाता है। यहाँ से क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकलते हैं इस तरह से। और यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो इस सॉल्यूशन यानी कि जो द्रव है उसके माध्यम से भी यहाँ से कॉपर जो है निकल निकल के ये जो हमने मेटल रखा है, ठीक है, मेटल जो लोहे का है हमारे पास, उस पर इस तरह से आप देख सकते हैं संतरे रंग की एक परत चढ़ गई है। यही हमारी विद्युत लेपन की प्रक्रिया होती है। तो हमने क्या किया, लोहे के ऊपर में या जो भी धातु है उसके ऊपर में कॉपर की एक परत चढ़ा दी, यही क्या हो जाएगा, विद्युत लेपन की प्रक्रिया होगी। तो विद्युत लेपन के माध्यम से हम लोग किसी भी धातु को क्षय या फिर नष्ट होने से बचा लेते हैं, ठीक है। इसे धातु का जो संक्षारण होता है वह नहीं होता है, जैसे लोहे में हमेशा जंग लग जाता है, बाहर नमी में, हवा में, पानी में, इस वजह से उसको बचाया जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे विद्युत लेपन के फायदे यह हो जाते हैं कि जो आधार धातु यानी कि जिस धातु पर हमने लेप लगाया है वह जो है उपयोगी बन जाती है और उसका जो बाहरी गुण रहता है वह हमें दिखाई देता है। साथ ही साथ इसके रंग में निखार आता है और वस्तु जो है संरक्षित हो जाती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि विद्युत लेपन का क्या-क्या और उपयोग हो सकता है हमारे पास, क्योंकि हमें पूछा गया है इसके उपयोग भी लिखने हैं, तो सबसे पहला तो उपयोग हमारे पास यहाँ पे ये हो जाता है कि अगर हम लोग लोहे पर निकिल की अगर लेप कर देते हैं, ठीक है, यहाँ पे निकल का हम लोग लेपन कर दिए विद्युत लेपन विधि के माध्यम से, जो कि किस पर करते हैं हम लोग, इस्पात पर करते हैं, यानी कि लोहे के जो कलपुर्जे होते हैं, छोटे-छोटे सामान जो होते हैं उन पर करते हैं, ताकि उनकी जो चमक है वह बने रहे और साथ ही साथ यह अधिक उपयोगी हो। और तल जो है किस तरह से हो जाना चाहिए, तल भी चिकना हो जाता है, जिसके वजह से तल भी चिकना हो जाता है, जिसके वजह से घर्षण का मान कम हो जाता है। और हम लोग इस्पात की बनी बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग हमारे गाड़ी मोटर और जो चलने वाली सामग्री होती है उसमें लगाते हैं, तो उसमें घिसेगा कम, जिस वजह से घर्षण कम होगा और क्षरण भी रोका जाता है। ये तो हमारा उपयोग हो गया। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे क्रोमियम का जब लेपन करते हैं, क्रोमियम का लेपन जो है किया जाता है, उस समय यह सजावट के लिए होता है, जिससे वस्तु जो है हमारी सुंदर हो जाती है, ठीक है। सुंदरता के लिए हम लोग इसको करते हैं, वस्तु की सुंदरता के लिए। और साथ ही साथ अगर हम लोग चांदी सोने पर लेपन करते हैं तो मुख्यतः यह किस लिए होता है, चांदी या फिर सोने पर एजी या फिर एयू जो होता है हमारे पास, चांदी या सोना, इसको हम लोग गहने बनाने के लिए या कीमती वस्तु बनाने के लिए करते हैं। तो गहनों में यह चमक लाता है। और साथ ही साथ हम लोग बर्तन बनाते हैं तब भी बर्तनों के लिए भी हम लोग सोने और चांदी के जो बर्तन होते हैं उस पर यही लेपिंग की जाती है, यानी कि लेपन होता है। तो ये हो गया हमारे पास उपयोग। और किसी वस्तु को क्षय होने से बचाने के लिए हम लोग विद्युत लेपन करते हैं। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।